हलो गाइज विडियो में हम बात करने वाले हैं क्लाउड गेमिंग की और किस तरीके साथ अपने स्मार्टफोन में रे ट्रेसिंग का मजा ले सकते हो जी हां ये एंविडिया के तरफ से नया स्टेटमेंट आया स्टेटमेंट नहीं बोलूँगा देखो एंविडिया ने जो ह है वह फिलाहाल के लिए तो वह बीटा में ही है लेकिन उसमें जो है वह आप जो है वह क्लाउड बेस गेमिंग का मजा ले सकते हो जैसे की गूगल स्टेडिया है ठीक है तो सिंपल उसी की तरह है एंड वीडियो शुरू करने से पहले आप बताना चाहूंगा कि अगर आप चैनल को किसी भी तरह के सपोर्ट करना चाहते हैं तो इसक्रिप्शन में दीका है में जो लिंक से शॉपिंग कर सकते हैं उससे चैनल को सपोर्ट में लेगा बढ़ते आगे लेकिन अब जो है वह इन्वीडिया ने बोला है कि जो उनका जो जीफोर्स नाओ जो ये भी 120 तक जाएगा और आप जो हो अपने लेटेस ट्रिपल ए टाइटस जो है वो अपने मुबाइल फोन अपना पीसी अपने मेबी आपके पास कोई मैक बुक हो या फिर कोई अल्टरा थिन लाइट नोट बुक वगरा कुछ हो उनके अंदर जो है वह आप इसका मजा ले सक अगर आपने कोई गेम जो है वह स्टीम पे औरिजिन पे यूपले पे वगरा पर खरीदा हुआ है आपको वही दोबारा गूगल के ओन प्लैटफॉर्म पे दोबारा से उसको खेलना है तो आपको वह चीज दोबारा खरीदने पड़ेगी गूगल से लेकिन इसके साथ यह नहीं है तो जी फोर्स नाओ अगर आप यूज़ करते तो जी फोर्स नाओ जा वो ऑटोमेटिकली डिटक्ट कर लेता है कि आपने स्टीम यूपले ओरिजिन यह सब जो आपकी जो अपकी जो प्रविसें जहां से आप गेम बाय करते हो इन में जो है अगर आपने कोई गेम buy किया हुए यह automatically detect कर लेता है तो अगर आपने for example steam से आपने कोई game खरीदी वी है या you play से खरीदी वी है तो यह automatically उसको detect कर लेगा आपको दोबारा रख से खेलना नहीं पड़ेगा वो game जो है वो आप जो है वो पहली बात उसको जो है वो अपने smartphone पर खेल सकते हो with ray tracing enabled तो यह जो है वो उसके लिए आपको Nvidia बोलता है कि आप फिलहाल के लिए तो उन्होंने Samsung और LG के smartphone का नाम लिया है तो बाकी phones में भी धीरे धीरे आयागा लेकिन फिलहाल के लिए Samsung Samsung और LG उना ने बोला है और यह भी बोला है कि उसके लिए आपको कोई Bluetooth गेम पैड वगरा चाहिए होगा क्यूंकि अफकोर्स आप फोन में PUBG की तरह स्क्रीन पर खेलोगे नहीं तो कोई Bluetooth controller तो अफकोर्स चाहिए होगा तो मतलब यह सब चाहिए होगा और हाला कि अभी भी यह बीटा में है NVIDIA ने बोला है कि वो जल्दी से जल्दी इसको रिलीज करने कोशिश करेंगे रोलाउट करेंगे इसको जल्दी जल्दी फ्यूचर में लेकिन फिलहाल के लिए यह बीटा में है और अभी के लिए जो latest RTX वाले जो servers है उनका मज़ा जो है वो सिर्फ Northern Californian users और German users ही कर पाएंगे उनका मज़ा सो कुछ हद तक यह जो service है यह NVIDIA की GeForce Now यह Google Stadia से बहतरीन है लेकिन कुछ scenarios में जो है वो Google Stadia जादा बढ़ी है जैसे कि इसमें 1080p ही है आप 4K पे नहीं खेल सकते इसमें जो है वो आपको गेम अलग से बाई नहीं करने पड़ेंगे हो सकता है फूचर में NVIDIA जो है वो live 4K बगएर एक options तो वो चीजे हाला कि इसमें भी आपको Netflix के तरह जैसे होता है कि monthly कुछ एक subscription का जो amount होता है वो आपको pay करना पड़ेगा तो वैसा ही कुछ होगा बाकि गेम जो आपकी चलीगे cloud पे हला कि इसमें फिर latency बगएर का कोई फाइदा नहीं है कि latency कितनी होगी जो आपका होता है Google Stadia में जैसे जादा डिवाइसे supported है आप tablet से अपने phone में switch कर सकते हो same game और बहुत सारी चीजें है जो तुम बस तुम्हें बस एक ऐसा device जी इसके अंदर Google का Chrome browser खुल जाए and जीफोर्स नाओ जो है वो अभी तक बीटा में जबकि 2017 से आया हुआ है जबकि Google Stadia ये बोल रहे है कि नवंबर 2019 में आ जाएगा काफी जगह पे और जो महारा जो ये जिफोर्स नाओ है ये जो है वो अभी तक 2017 से लेकर अभी तक बीटा में है बहुत सारी companies है जो अपनी gaming services लाने को हिश कर रही है और अभी जो तुमारा Microsoft है वो अपनी gaming services लाने को हिश कर रहे है Sony लाने को हिश कर रहे है ठीक है तो बहुत सारी चीज़े हैं तो NVIDIA के CEO Jenson Wong ने भी हाल फिलाल में स्टेटमेंट दिया है था कि अगर तुम्हें पास 2019 में एक Ray Traced Capable GPU नहीं है तो ये पागलपन है या इट्स जस्ट क्रेजी आप स्टेटमेंट पुरा पाल सकते हो मैंने इसको शेयर किया था उस वक्त पे मैंने इसके पाइब डेडिकेट वीडियो नहीं बनाई तो ये चीज़ है और आपको कौन सी सर्वीज ज्यादा बढ़िया लगा आपको GeForce Now ज्यादा बढ़िया लगा हाला कि officially तो रोल आउट कुछ भी नहीं हुआ है हर बंदे के लिए ऐसा नहीं है कि Google Stadia अवेलिबल हो गया है GeForce Now अवेलिबल नहीं है ऐसा कुछ नहीं है दोनों जो है वो limited access ही है मतलब कोई beta में है कोई जो है वो सिर्फ कुछ countries में अवेलिबल हुआ है Google के अपने कुछ advantages है Nvidia के अपने कुछ advantages है तो मुझे देखो personally बोलो तो मुझे Nvidia के service जादा बढ़िया लेगी क्योंकि अगर आप ray tracing के साथ आपको 1080p पे अपने smartphone पे खेल पाते हो और आपको games बाइर नहीं करने दोबारा तो ये बहुत लोगों के लिए plus point होगा लेकिन फिर again होई बात है कि कुछ लोग ऐसे होंगे जो नए games खरी देंगे अब वो नए games हो सकता है Steam से ना खरी दें सिर्फ Google के store से खरी दें ताकि जो है वो अपने 4K में मज़ा ले पाए अपने phone पे या TV पे जो है वो Google के Stadia service का तो अपने अपने use cases हैं अपने अपने हो सकता है कि किसी को कोई चीज पसंदो लेकिन आपको ये वीडियो पैसी लगी वो जो है वो comment section में बताना ना भूले और अगर आपको PC hardware related content में इंटरस्ट है तो please channel subscribe करें धन्यवाद, bye bye, take care